हेलो फ्रेंट्स स्वागत है आपका मारे यूट्यूब चैनल पे तो फ्रेंट्स आज मैं आपसे 36 साइज का पीछे बोट नेक और सामने ओपन नेक का कटिंग कैसे करते हैं वो में शेयर करूंगी तो चलिए आप स्क्रीन पर मेजर्मेंट देख लीजिए जब हम ब्लाउंस की कटिंग स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हम बैक पार्ट की कटिंग करेंगे तो सबसे पहले हम ब्लाउंस की लंबाई ले लेंगे तो ब्लाउंस की लंबाई ये 14 इंच तो 15 इंच पर हम निशान लगा लेंगे इस तरह से ये 15 इंच पर 6 इंच पर लगाएंगे जो की आरमोल का लाइन होगा तो हम्य स्तरह से एक लाइन क्षी लिएंगे यहां पर , यहां से भी हम नाप लेंगे यहां पर , लिकिन हमें क्या करना है पीछे में हमें हाफ इंच तर क्रॉस लेना है जो ये बैक है हमारे ये क्रॉस लेना है ताकि हमारे आर्मोल के पास चुन्नट ना जोलना आ अधिक और यहां से हम ले लेंगे चेस्ट का नाप तो चेस्ट 36 साइज रे तो उसका 34 इंच होगा 9 इंच तो यहां पर हम 9 इंच लेंगे और एक इंच लोजिंग लेंगे जैसे कि मैंने आपको बताया है क्लोज नेक कॉलर नेक और जो बोट नीउट होता है उसमें हमें एक का लोजिंग लेना होता है तो यह मैंने एक इंच का लोजिंग ले लिया है और यह हमारा डेड़ इंच का ब्लाउंस का मार्जिन हो जाएगा इस तरह से तो अब हम इसे गुलाई लगा लेंगे यह देखिए यह हमारा गुलाई हो गया और कमर का भी नाप लागा लेंगे तो कमर है हमारा 31 इंच 31 इंच का चुथाई भाग होता है पौने 8 इंच इस तरह से और 1 इंच हम डॉट्स के लिए दे देंगे और 1.5 इंच का हम मार्जिन यह वाला भी निशान हम खीच लेंगे अब हम नेक का निशान लगा लेंगे तो यह हमारा पीछे का बोट नेक है तो यह हम 4 इंच पे लगाएंगे इस तरह से इसे हम 3.5 इंच पे लगाएंगे अब हम इसका शेप पना देंगे बोटनेक का इसे हमें क्या करना है हाफ इंच तक डाउन करना है इस तरह से हरी कि तो हम'S कर लेंगे तो जैसे कि हमारा आ böl capacity मेसरमिंट कर लेंगे तो यह हमारा आ Africa तो तो शोला इंच का हाफ होगा फ़ोगा की आफ इंच तो हम यह देख लेंगी हमारा आफ इंच 39 मेस्ट आपके तो आप देख सकते हैं यह यह हमारा बराबर में आठेंच ही आ रहा है तो यह हमारा बैक पार्ट का कम्प्लेट हो चुका है मेजरमेंट अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे अब हम यह बैक टक्स का भी निशान लगा लेंगे तो इसे हम इस तरह से यह फोल्ड कर देंगे और चार इंच का यह साठी तीन इनज पाभी हम लगा सकते है पैक टक्स यह चार इछ पछारट पर में लगा दूँगए तो प्रेंस यह हमारा बैक पार्ट कंप्लीट हो चुका है वो फ्रंट पार्ट की कटिंग कर लेंगे फ्रंट पार्ट की कटिंग कर लेंगे तो सबसे पहले हम क्या करेंगे होकाई के लिए मार्जिन लेंगे तो देखे फ्रेंस यह हमारा बैक पार्ट है जैसे कि हमने बैक वाले पार्ट में शोल्डर लिया था साड़े साथ इंच लेकिन हम फ्रंट वाले पार्ट में हाफ इंच कम करके शोल्डर लेंगे तो साड़े साथ लिया था तो हम ये शोल्डर लेंगे 7 इंच पे इस तरह से अब हम ये क्या करना है बैक वाले पार्ट को फ्रंट वाले पार्ट पे इस तरह से रख देना है इस तरह से हमें फ्रंट वाले पार्ट को रख देना है तो आप ये देख सकते हैं friends मैं ये हो को आई वाले margin को छोड़कर नहीं रख रही हूँ मैं ये पूरा रख रही हूँ जैसे कि हमने back वाले पार्ट में एक इंच लोजिंग दिया था तो हमें front वाले पार्ट में सिर्फ half इंच लोजिंग देना है क्योंकि हमारा ये front वाला पार्ट शाड़े 6 इंच पे open neck खुल रहा है इसलिए हम half इंच का ही margin देंगे तो मैं क्या कर रही हूँ ये जो half इंच है इसे इसके उपर ही जो हमारा extra margin है इसके उपर ही मैं ये back वाले पार्ट को रख रही हूँ इस तरह से कि ये हमारा कंप्लीट हो चुका है measurement अब हम कि हटा लेंगे इसे अब हम इसकी गहराई से निशान लगा लेंगे तो ये हमारा जैसे कि हमारा 6.6 इंच का गला खुल रहा है तो हमें क्या करना है ये इस तरह से 6.6 इंच पर टिक लगा देंगे तो ये वाला जैसे कि आपको अगर चौड़ा पसंद नहीं है तो आपको ये काम करना है इसे आप थोड़ा सा इस तरह से क्रॉस कर सकते हैं अब हम इसकी गुलाई का निशान लगा लेंगे इस तरह से तो ये हमने ये गुलाई का निशान लगा लिया है फ्रेंट्स लेकिन फ्रेंट्स देखिए ये जैसा हमारा चौड़ाई है अगर आप इसी तरह से गुलाई शिप देंगे तो आपका नेक बहुत ही सुन्दर बनेगा चौड़ाई में बनेगा अगर आप कम इस साथरा से क्रॉस चौड़ाई कर सकते हैं कि इसे जो कि यह हमारा सिंगल दॉट है तो हम इसका बस्ट पॉयंट निम लगा लेंगे तो यह हमारे चांच्छ चोथाई भाग होता है 9 इंच उसमें हम एक प्लस कर देना है तो यह माफ इंच पाड़ाई मार्जिंग को देखे फ्रेंट्स प्रॉसस सेमी रहेगा यहां से हम क्या करेंगे चार इंच ले लेंगे और यहां पर हमें साड़े तीन इंच लेना है यह वाला लाईन हमें क्रॉस में इस तरह से लेना है सवा 3 इंच का हम पफ देंगे अब हमें इस तरह से इसका शेप बना लेना है यह सिंगल डॉट का यह शेप है है कि हम कमर का नाप ले लेंगे फ्रेंट्स कमर का नाप देखिए यहां से साड़े यह हमें 3 इंच छोड़कर यहां पर कमर था हमारा पौने 8 इंच होड़कर नापेंगे तो यह देखें यहां पर हमारा पौने 8 इंच का शेप आ रहा है यह दिएड़ इंच का हमारा ब्लाउंज का एक्स्ट्रा मार्जिन हो जाएगा इस तरह से तो हमें इसके ऊपर से कटिंग नहीं करना है इसे हमें इस तरह से जितना भी आप पगड़कर सिलाई करते हैं उतना आप यहां से आप छोड़ दीजिए देखिए हमें कटिंग इसके ऊपर से नहीं करना है इसके ऊपर से करना है तो सबसे पहले हम इसे नाप लेंगे इसे भी नापना जरूरी होता है अगर आप इसे नहीं नापेंगे तो जब यह आप जोड़ते वक्त आपका यह आपका यह जोड़ते वक्त यह बड़ा हो जाता तो इसे भी हम बराबर कर लेंगे तो इस तरह से हम नाप लेंगे तो यह देखे फ्रंस हमारा चार इंच आ रहा है तो यहां से भी हम नाप लेंगे लेकिन हमारा यह चार इंच यहां पर आ रहा है यहां पर तो इसको इस तरह से हमें मिला लेना है तो यह हमारा फ्रंट पार्ट का मेजरमेंट कंप्लेट हो चुक है अब हम इसके कटिंग कर लेंगे कर देख सकते हैं फ्रेंट यह हमारा बैक लूज्स नेक और फ्रेंट ओपन नेक का कटिंग डोट से है मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में 4.3.6 प्रिंसस कट से कैसे कटिंग करते हैं, वो भी मैं बताऊंगी नेक्स्ट वीडियो में, तो यह हमारा, अगर आपको यह कटिंग से रिलेटेट कोई डाउट हो, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताए, मेरी वीडियो प